इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। मल्टी ड्रग रेसिस्टेंट यानी कि एमडीआर तपेदिक में प्रेरक बैक्टीरिया एक एंजाइम का उत्पादन करते हैं जो एंटीबायोटिक दवाओं को अप्रभावी बना देता है। नतीजतन बैक्टीरिया उपचार के लिए उपयोग किए जा रहे एंटीबायोटिक के प्रति प्रतिरोधी हो जाते हैं। Lizoforce Dry Syrup एमडीआर तपेदिक और व्यापक रूप से दवा प्रतिरोधी तपेदिक यानी कि एक्सडीआरटीबी के इलाज में प्रभावी है। Lizoforce Dry Syrup पहली दवा नहीं है जो डॉक्टर तपेदिक के इलाज के लिए देते हैं। यह तभी दिया जाता है जब बच्चा प्रतिरोधी ट्यूबरकुलर संक्रमण से पीड़ित हो। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। Lizoforce Dry Syrup भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Lizoforce Dry Syrup को टायरामाइन युक्त भोजन जैसे चीज़, स्मोक्ड फिश, मीट और कुछ प्रकार की बियर के साथ लेने से बचें। Lizoforce Dry Syrup एक एंटीबायोटिक है। यह महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा आवश्यक आवश्यक प्रोटीन के संश्लेषण को रोककर बैक्टीरिया के विकास को रोकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।